आज मैं जिस टॉपिक को डिसकस करने जा रहे हैं और टाइगा फॉरेस्ट आपकी स्क्रीम पे आपको नजर आ रहे हैंगे कुछ इस तरीके से दिखते हैं और इनको बोरियल फॉरेस्ट भी कहा जाता है टाइगा फॉरेस्ट के अंदर अगर प्लानेटेशन की बात की जाए तो यहां पर जो ज़्यादा तर जो प्लांट्स हैं और और कॉनिफर्स का मतलब है यह पिक्चर में आपको नजर आ रहा होगा इस इस कॉनिफर्स ट्री और इस इस सीड बेरिंग कॉन यह कॉनिफर्स जो और टाइगा फरेस्ट के अंदर अगर क्लाइमेट के बात की जाए तो यहां पर जो सद्धी होती है वह बहुत शदीद होती है और गर्दियां जो होती है वह हलके फुलकी होती है और अगर यहां पर बारिशों के बात की जाए तो बारिशों का यहां पर जो लेवल होता है एनुली वह almost moderate to higher rainfall होता है और इसके इलावा यहां पे यह जो आपको पास boreal forest है या टाइगा forest है इसकी कुछ हिस्सों में जो soil की layer होती है that is permanently frozen और इस permanently frozen layer of soil को permafrost कहा जाता है इसके इलावा यहां पे जो water drainage system है बहुत पूर होता है क्योंकि एक तो पर्माफ्रोस्ट के वजा से और दूसरा और यहां के जो soil है that is acidic and it is also poor in minerals and nutrients अगर यहां पे मुझोड फ्रीज की अड़्याप्टेशिक्स यहां के अंदर जो उनको इस मौसमे इन के बिषी पार्व करते हैं निजलेवें नीजर्म करते हैं न सोगे में पती हुसते हैं शोड़ना रिख एस नाँटिन का कुने हैं होता है as compare to the plants with the broad leaves इसके इलावा यह जो plants है जो needle like leaves they have waxy coating on the needles और यह waxy coating जो है वो भी इनकी water loss को कम करने की strategy है यह evaporation के rate को कम करते है और इसके इलावा इनकी leaves होते है यह अगर दार्क इन कलर तो ज्यादा तर जो अगर पास अनलाइट होगी उसको maximally फ्राइब कर सकेंगे जादे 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 इज़ादा इजॉप कर सकेंगे और इसके इलावा पॉनिफरस ट्रीज जो होती है उनके ब्रांचेस को टूटने से बचलते हैं यह तो हो गई सारी प्लांटेशन की बाते हैं अगर हम अब अगर बात की जाए अनिमल्स की यहां पाए जाने वाल अनिमल्स की दाइगा पोरेस्ट के अंदर तो हम देखते हैं कि यहां पे हॉक्स पाए जाते हैं यहां पे बुल्बरीन्स पाए जाते हैं इसके इलावा लिंक्स पाए जाते हैं यह तमाम जो अनिमल्स ह यहां पर मैंने पहले आपको बताया कि सद्धियां बहुत शदीद होती है, सद्धियों के शुदू होने से पहले ही, सद्धियों के शुदू होने से पहले ही, ओपो चीए होने से कटे आपको हेल लिए आपको बादमे लिए टोशुत अलिक ःताया भीपश्व नधियों के लगए में पध्वेलूरत। यज पूपी नटमी नकिये, ले इसकोर्णॆ शख़जरी बॉड़ाये नटमी य०िए संवोटे। अलाह अभूज